हेलो फ्रेंड्स, हाय, नमस्ते, कैसे हो आप सभी? आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो अभी यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे जो है मॉर्निंग का ही टाइम हो रहा था। तो मैं ना मॉर्निंग का जो है खाना बना रही थी। खाने में ये देखिए, मैं ना ये ऑल की सब्ज़ी बना रही थी। तो सबसे पहले ऑल की सब्ज़ी अभी मैं बनाने के लिए इसमें कुकर में मैं बना रही हूँ। और ये जो ऑल है ना, ये देसी वाला ऑल है। तो इसको अभी काट के रखी हूँ पानी में डाल के। और सबसे पहले मैं प्याज वगैरह भून लूँगी, प्याज मसाले सब कुछ मैं भून लूँगी। उसके बाद जो है अभी मैं मसाला डाल देती हूँ। तो मसाले में मैंने ये सारा कुछ जो है पीस के रखा हुआ था इसमें। और हाँ, आप लोग के काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि दी आप नए घर में कब जाओगे, कब जाओगे। तो जी हाँ, नए घर में हम लोग तो बारह सितंबर को जाने वाले थे, पर वहाँ पे ना अभी सामान वगैरह रखा हुआ है, कुछ काम जो है पेंडिंग पड़ा हुआ है। और फिर अभी जो इन जिस मकान मालिक से हम लोग बात किए थे ना, वो अभी कहीं बाहर चले गए हैं, तो उनको आने में दो दिन टाइम लग जाएगा। और जो हमारा कागज़ वगैरह है पूरा कंप्लीट मतलब अभी बना नहीं है, तो वो दो दिन का टाइम दिए हैं। और कुछ काम भी है, तो अभी उस घर में काम भी चल रहा है, तो सारा सामान हमने रख दिया है, वैसे कोई दिक्कत नहीं है। और फिर अभी दो तीन दिन अभी टाइम लगेगा, मतलब लगभग सत्रह अठारह तारीख तक ना हम लोग जो है चले जाएँगे अपने नए घर में। तो फिर अभी इतने दिनों तक अभी मैं ससुराल में हूँ, और जैसे ही हमारा काम कंप्लीट हो जाता है ना, वैसे ही हम लोग चल जाएँगे। मतलब सत्रह अठारह तारीख उससे पहले भी हो सकता है, जितना वहाँ पे काम जिस हिसाब से चल रहा है। और वहाँ पे साइड में बिल्डिंग वगैरह भी बन रही है, तो काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे का, काम चल रहा है, तो फिर इसी वजह से ना टाइम जो है लग जा रहा है। तो फिर ये देखिए, अभी तो मैं ससुराल में ही हूँ और बच्चे भी हैं, तो ये है। तो हम लोग जैसे ही जाएंगे मैं नया घर का वीडियो जो है बनाऊंगी, आप लोग के साथ शेयर करूंगी। तो काफ़ी लोग मेरे नए घर का वीडियो जो है इंतज़ार कर रहे हैं, तो उसके लिए थैंक यू सो मच। और बस अभी यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे थोड़ी देर बाद ही मैं नीचे खाना बना रही थी ना, तो यहाँ पे बारिश आने का मौसम कर दिया था, तो सारा कपड़े जो है ये अभी भीगे हुए थे, तो अभी मैं सारे कपड़े उठा देती हूँ, नहीं तो अगर बारिश आएगा ना फिर तुरंत ही जो है भीग जाएगा। और तो इसी वजह से अभी मैं सारे कपड़े उठा लेती हूँ। और यहाँ पे अभी डुग्गू को आप देख सकते हो, तो डुग्गू भी मेरी हेल्प करा रहा है। तो डुग्गू ना मेरे सारे कामों में जो है हेल्प कराते ही रहता है। तो अभी ना मैं डुग्गू को कहाँ से बुला के लाई हूँ, बाहर तरफ से, ये खेल के आए।
नहीं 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 मेरा गलती हुआ है मैं आपसे बोलते हैं।
तो इसका थोड़ा सा जो है जुकाम हो गया है थोड़ा थोड़ा खांसी भी है।
मम्मी झूठ बोलती है।
झूठ बोलते हैं, जुकाम खांसी नहीं हुआ है।
हाँ। हम बाहर गए नहीं थे।
और अभी इसको ना मतलब फीवर भी था तो इसको कल मैं नहीं नहलाई थी, इसी वजह से अभी मैं जा रही हूँ इसको नहलाने के लिए। और और अभी ना मैं डुग्गू को इस शैम्पू से नहलाने जा रही हूँ, ये देखिए, ये है Mamaearth का मिल्की सॉफ्ट शैम्पू। तो मैं ना कुछ दिन पहले से जो है इसको मिल्की सॉफ्ट का ये लोशन मैं यूज करती थी डुग्गू के लिए, तो ये बहुत ही अच्छा था ये लोशन जो है। तो इसी का मिल्की सॉफ्ट शैम्पू जो है मैं इसको अभी डुग्गू को इससे नहलाऊंगी। और इसमें ना आपको जो है मिल जाएगा ओट्स, मिल्क एंड कैलेंडुला, ये अभी आप देख सकते हो। बहुत ही अच्छा है ये Mamaearth का जो शैम्पू है ना, ये इंडियन ब्रांड है, तो बहुत ही अच्छी बात है। और, और ये ना, ये जो है टीयर फ्री फार्मूला है, टॉक्सिन फ्री है, डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है, मेड बाय सर्टिफाइड है। और ये जो है पीएच बैलेंस को बढ़ाता है। और ये ना फोर हंड्रेड एम एल का जो है आपको मिल जाएगा, तो बहुत दिन तक अगर आप अपने बेबी के लिए यूज करते हो ना तो बहुत दिनों तक चल जाएगा। और ये शैम्पू है ना, ये आप इसको जो है न्यू बॉर्न बेबी है आपका, तो आप उनके लिए भी यूज कर सकते हो। क्योंकि जैसे मैंने इसमें बताया कि इसमें कोई केमिकल जो है आपको नहीं मिलेगा, हंड्रेड परसेंट नेचुरल चीज़ों से जो है ये मिलके बना हुआ है। ये Mamaearth का मिल्की सॉफ्ट शैम्पू है ना, ये आपके बेबी के बालों को धीरे धीरे साफ़ करने में मदद करता है। आपके बेबी के बालों को, स्कैल्प के पीएच बालों को सॉफ्ट एंड नरिश करने में भी मदद करता है। और हाँ, Mamaearth की इनकी एक और एक ख़ास बात बता दूं, ये जो है जब भी आप इनसे कुछ भी ऑर्डर करते हैं ना, ये एक ट्री प्लान करते हैं, तो जो भी मतलब सारा इन्फॉर्मेशन जो है ये आप तक पहुंचाते हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। और जितने भी ये प्लास्टिक यूज करते हैं ना, उससे कई ज़्यादा प्लास्टिक जो है रिसाइकिल करते हैं, तो बहुत ही अच्छी बात है। Mamaearth का ये प्रोडक्ट जो है आप परचेज़ कर सकते हो। और हाँ, ये आपको Mamaearth की वेबसाइट पे तो मिलेगा ही मिलेगा, ये आपको Amazon एंड फर्स्ट क्राई पर भी मिल जाएगा। और हाँ, ये प्रोडक्ट अगर आप Mamaearth की वेबसाइट से अगर परचेज करते हो ना, तो मेरा कूपन कोड यूज कर सकते हो, जो कि फैमिली ट्वेंटी ट्वेंटी वन है। और वो अगर मेरा कूपन कोड यूज करोगे तो उसमें आपको ट्वेंटी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। और हाँ, Mamaearth ने ना अपना ऐप भी लॉन्च किया है, तो उस ऐप को भी आप डाउनलोड कर सकते हो। उसमें आपको बहुत अच्छे अच्छे डिस्काउंट्स और बहुत अच्छे अच्छे उसमें ऑफर्स जो है चलते रहते हैं, तो वो आप चेक कर सकते हो। तो सारे लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप चेकआउट कर सकते हो।
यहाँ पे अभी ये देखिए, यहाँ पे क्या हो रहा है ना, यहाँ पे जावा बोलते हैं, जो कर्मा पूजा होता है ना, ये झारखंड, बंगाल मतलब ये जो है बहुत चलता था पहले, आजकल तो बहुत ज़्यादा कम हो गए हैं, बहुत कम जो है ये त्यौहार मनाते हैं आजकल। और पहले के मतलब पहले बहुत ज़्यादा मनाते थे कर्मा पूजा। तो ये देखिए अभी कर्मा पूजा आने वाला है तो उससे पहले ना ये जवाब बुनाई होता है। तो नौ दिन पहले या सात दिन पहले भी ये जवाब बुनते हैं। तो ये अभी रीना की मम्मी जो है ये रीना के लिए बना रही हैं तो सात दिन पहले ये जो है अभी बना रहे हैं। तो इसमें ना बहुत कुछ डाला जाता है। तो इसमें नौ तरह का जो है ये बीज डाला जाता है। तो ये सिर्फ़ इसमें कुल्थी डाले हैं। कुल्थी इसमें हल्दी डाल के मिला के और इसमें जो है ये बालू है। बालू में पहले बालू रखे थे, फिर ये कुल्थी इसको डाल देते हैं, फिर ऊपर से जो है ये बालू डाल देंगे। और अभी यहाँ पे मैं पिक लगा दूँगी तो आप देख सकते हो ये सात दिन के बाद या नौ दिन के बाद ना इतना बड़ा बड़ा हो जाएगा और बहुत ही अच्छा लगेगा दिखने में। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरह से मतलब इस जो बास्केट है ना छोटा वाला, अच्छी तरह तो इसमें बहुत अच्छी तरह से अभी दे देते हैं और गेप गेप नहीं होना चाहिए। अगर गेप गेप होगा ना तो फिर जब ये निकलेगा ना तो उतना घना नहीं दिखेगा और जब इसको अच्छी तरह से मिला के देंगे पूरा मतलब तो ये देखिए इन्होंने अभी दे दिया है और यहाँ पे ऊपर से जो है ये बालू और थोड़ा सा कुल्थी मिक्स किए थे, ये ऊपर से जो है अभी दे देंगे। तो बहुत ही अच्छा ये निकलेगा। तो अगर हम लोग रहेंगे ना तो मैं दिखाऊँगी आप सबको कि ये कितना बड़ा और कितना अच्छा जो है दिख, दिखने में लगता है। तो ये देखिए यहाँ पे अच्छी तरह से मिला के और ये बालू दे देते हैं और इसको एक जगह रख देंगे। और इसको ना नौ दिन या सात दिन तक मतलब इसके आगे गीत गाया जाता है, लड़कियाँ सब डांस करती हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो फिर ये देखिए यहाँ पे अभी ये रख देते हैं और इसको ना नहा धो के ही छूना चाहिए मतलब खाना वगैरह खा के जो है नहीं छूना चाहिए। तो सुबह शाम इसको ना जगाया जाता है। तो ये देखिए इन्होंने अभी इसमें यहाँ पे रख दिए हैं और बस ये सात दिन सुबह शाम जो है इसको जगाएँगे, गीत गाएँगे इनके आगे। और ये देखिए मैं अभी आ गई हूँ किचन में और किचन में मैं बना रही हूँ अपने लिए चाय और सबके लिए चाय बना रही हूँ। और इसमें अभी मैं सब्ज़ी भी मैं बना रही थी क्योंकि रात के खाने की भी मैं तैयारी कर रही थी तो सबसे पहले अभी चाय दे देती हूँ मैं सबको और मैं भी पी लेती हूँ। और दूध भी था पतीले में तो दूध भी गर्म होने के लिए मैं रख देती हूँ गैस पर। और अभी शाम का खाना अभी बनेगा तो शाम के खाने में देखते हैं क्या बनता है। तो फिर ये देखिए यहाँ पे तो अभी फ़िलहाल सब्ज़ी बना रही हूँ आलू की, क्योंकि मेरे घर पे ज़्यादातर आलू की सब्ज़ी ही पसंद करते हैं। और ये देखिए अभी शाम का इतना अच्छा मौसम किया हुआ था ना, इतना अच्छा भी आप सब देख सकते हो, बहुत ही अच्छा मौसम किया हुआ था। और मैं डुग्गू के लिए मैगी भी बनाई थी, तो डुग्गू को मैगी खाने का मन कर रहा था, तो अभी मैं डुग्गू को मैगी भी दे दी हूँ बना के, तो ये खा रहा है और मैं अपना चाय पी लेती हूँ। और बारिश अभी आया था, फिर चला गया, फिर से आया, फिर से चला गया, तो ऐसे ही होता है अभी, क्योंकि बरसात का मौसम है और बारिश जो है अभी आएगा ही आएगा। कई दिन तक मतलब हमारे तरफ़ ना झड़ हो गया है, झड़ जैसे जिसको बोलते हैं तो बारिश आते रहता है उसको झड़ बोलते हैं। तो ये थी। तो चलिए मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। तो कैसा लगा मेरा आज का वीडियो, अगर आप सबको पसंद आए तो प्लीज़ इसको एक लाइक ज़रूर कर।